मासूम का शव मिलने के बाद परिजनों ने मेन रोड पर लगाया जाम। इस वक्त की बेहद बड़ी खबर कन्नौज से है, जहां डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का एक दिवसीय दौरा तो वहीं दूसरी तरफ तीन दिन से लापता पांच वर्षीय मासूम बेटी का शव बहते पानी में मिलने के बाद परिजनों ने काटा हंगामा। जनपद के इंदरगढ़ थाना क्षेत्र के पटेल नगर तिराहा पर लगाया जाम। खबर कन्नौज से दिखा रहे हैं आपको, जहां डिप्टी सीएम का एक दिवसीय दौरा है और वहीं दूसरी तरफ हंगामा देखने को मिल रहा है। पांच वर्षीय मासूम दीप्ति कक्षा एक की छात्र थी, जो अपने ननिहाल थाना क्षेत्र के सपा गांव में रहती थी। तीन दिन पूर्व हुई थी लापता। आज सुबह बहते पानी में मिला शव। शव मिलने के बाद परिजनों ने रोड पर लगाया जाम, काटा हंगामा। कन्नौज से अपडेट मीडिया के लिए यश त्रिपाठी की रिपोर्ट।
दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। धन्यवाद।